glowofphysics में आप सबका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है प्रत्यावर्ती धारा भाग दो, alternatingcurrent PART2। बच्चों, इसमें बहुत सारे बच्चों की जो है क्वेरी है और वो जानना चाह रहे हैं कि हमें जो है चुंबकीय फ्लक्स को दोबारा बताया जाए। बच्चों, जब तक आप चुंबकीय फ्लक्स को नहीं जानते हैं बच्चों, तब तक जो है आप जो है alternatingcurrent के बारे में नहीं जान सकते हैं। हमारा पूरा प्रयास था, जबकि हमने विद्युत चुंबकीय प्रेरण आपको बताया था, उसमें हमने आपको चुंबकीय फ्लक्स के बारे में बताया था बच्चों। यदि बच्चों जो है आप वहाँ नहीं समझे हैं तो पूरा प्रयास किया जाएगा कि आप जो है चुंबकीय फ्लक्स को दोबारा समझे बच्चों। इसके लिए बच्चों हमने क्या करें कि हम विभिन्न कंडीशनों को आपको यहाँ पर बताएंगे बच्चों। ये जो बच्चों मैंने पहले ही बना दिया है, ये कुंडली है, इसका क्षेत्रफल ए है और चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बी है बच्चों। ठीक है बच्चों, ये चुंबकीय बल रेखाएं हैं, इस पृष्ठ से गुजर रही हैं। इसका जो अक्ष है इसी को तल कहेंगे बच्चों, इसको ध्यान देना है बच्चों आपको। ठीक है, इस कुंडली को हम दो प्रकार से घुमा सकते हैं बच्चों। ये घड़ी की सुई के अनुसार दक्षिणावर्त, और अगर इसके विपरीत घुमाते हैं तो ये वामावर्त। आप कुंडली को, ये देखिए बच्चों, ये मेरी पेन है, ये पेन है, आप इधर घुमाओ चाहे इधर घुमाओ, ठीक है बच्चों, आप किसी दिशा में इसको घुमा सकते हैं, लेकिन जिस दिशा में आप घुमाएंगे बच्चों उसके अनुसार जो है क्या होगा, चुंबकीय बल रेखाओं में भी परिवर्तन होगा और उसका अक्ष भी क्या हो जाएगा बच्चों, बदल जाएगा बच्चों। तो बच्चों ध्यान देना है आपको। अब हम करते क्या हैं बच्चों, यहां पर हम क्या करते हैं, ये कुंडली का जो अक्ष है, ये तल है, इस पर हम एक नॉर्मल खींचते हैं बच्चों। ये देखिए बच्चों, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है बच्चों। हम कुंडली के तल पर क्या खींचते हैं, एक नॉर्मल खींचते हैं बच्चों। ये नॉर्मल जो है एरिया वेक्टर को दिखाता है बच्चों, जो क्षेत्रफल वेक्टर है उसको दिखाता है। अब मैं आपको बता देता हूं बच्चों, ये क्षेत्रफल वेक्टर होता क्या है बच्चों। देखिए बच्चों, जो यूनिट वेक्टर होता है, ये देखिए बच्चों, मान लीजिए मैं ए का यूनिट वेक्टर दिखा रहा हूं, ए कैप दिखा रहा हूं, तो ये क्या हो जाता है बच्चों, वेक्टर ए बटे इसका मॉडुलस ए।
ठीक है, अगर मैं वेक्टर ए को निकालना चाहूं तो ये हो जाता है unit vector A into A, और यूनिट वेक्टर का जो परिमाण होता है बच्चों वो वन होता है। इकाई सदिश का जो परिमाण होता है वो वन होता है। लेकिन अब ये किसकी डायरेक्शन बता देगा बच्चों, इस एरिया वेक्टर की डायरेक्शन बता देगा। यहाँ पर चूंकि वेक्टर जहाँ चूंकि यहाँ पर जो क्षेत्रफल है वो अदिश राशि है, लेकिन हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, इस पर नॉर्मल खींच रहे हैं और एक तल को ले रहे हैं बच्चों। तो चूंकि इसकी डायरेक्शन हम यहाँ पर बता रहे हैं तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, सदिश हो जाएगा बच्चों। अब देखिए बच्चों, ये एरिया वेक्टर जो ए हुआ ये इसके मैग्नीट्यूड के ही बराबर हुआ, लेकिन ये जो एकांक वेक्टर है, यूनिट वेक्टर एरिया का है, ये इसकी डायरेक्शन को बताएगा बच्चों। अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जो थीटा होता है, बच्चों ने बहुत क्वेरी की है बच्चों हमें यहाँ पर कि यहाँ पर जो थीटा है, ये जो थीटा एंगल हम लेते हैं ये किसके बीच का कोण है, अर्थात ये जो है कुंडली के अक्ष और चुंबकीय क्षेत्र के बीच का है, या कुंडली के तल पर जो हमने लंब खींचा है, जो एरिया वेक्टर है, उसके और चुंबकीय क्षेत्र के बीच का है बच्चों। ये क्वेरी बच्चों ने की है बच्चों। तो मैं आपको बता दूं, क्लियर हो जाना है बच्चों आपको, ये जो थीटा एंगल है, ये जो थीटा एंगल है ये किसके बीच का कोण, थीटा जो है किसके बीच का कोण है, कुंडली के पृष्ठ पर, कुंडली के पृष्ठ पर खींचा गया लंब तथा चुंबकीय क्षेत्र। ठीक है बच्चों, चुंबकीय क्षेत्र के बीच का कोण है। तो बच्चों क्लियर हुए ना आप। यहाँ पर ये एंगल जो है इस कुंडली के अक्ष और चुंबकीय क्षेत्र के बीच का नहीं है बच्चों, ये जो है जो कुंडली पर हमने लंब खींचा है, अर्थात जो एरिया वेक्टर है और जो क्या है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, ये भी सदिश ये भी सदिश, इनके बीच का कोण है बच्चों। ठीक है बच्चों, अब हम क्या करेंगे बच्चों, यहाँ पर जो फ्लक्स होता है, फ्लक्स होता है वो होता है बी डॉट ए। ठीक है बच्चों, फ्लक्स कितना होगा, बी डॉट ए होगा। और बच्चों हम जानते हैं ए डॉट बी दो वेक्टरों का अदिश गुणन क्या होता है, ए बी cos of theta. A और बी इनके मॉडुलस हैं, परिमाण है बच्चों, ये वेक्टर नहीं है, परिमाण है बच्चों इसको, और थीटा, ठीक है बच्चों। अब देखिए ये तो इसका जनरल सूत्र हो गया, फाई बराबर B A cos theta, B dot A बराबर बी ए कॉस थीटा। वो किस स्थिति में होगा बच्चों, जब क्या होगा, कुंडली आपने इस प्रकार से रखी होगी कि कुंडली का जो लंब है वो चुंबकीय क्षेत्र के साथ कोई एंगल बना रहा होगा बच्चों। उस स्थिति में क्या हो जाएगा, फाई बराबर बी डॉट ए हो जाएगा बच्चों। अब मैं दूसरी कंडीशन की ओर आपको लिए चलता हूं, जो कि बहुधा जो है हम यही प्रयास करते हैं कि कुंडली का जो अक्ष है, तल है, वो चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत हो जाए। अब बच्चों मैं दूसरी कंडीशन आपको बताता हूं। देखिए बच्चों, ये कुंडली है बच्चों, ध्यान देंगे आप, ये देखिए ये कुंडली है, ठीक है बच्चों, ये इसका अक्ष हो गया, कुंडली का क्या हो गया, ये अक्ष हो गया। आप इधर को रोटेट करें चाहे इधर को रोटेट करें, ये कुंडली का अक्ष है या तल है, इसी पर इसने रोटेट करना है, घूमना है बच्चों। और ये चुंबकीय क्षेत्र है, ये देखिए बच्चों, ये चुंबकीय क्षेत्र है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता भी, ये देखिए बच्चों। अब आप क्या कहेंगे, इस समय आपने कुंडली को कैसे रखा है बच्चों, आप बताइए बच्चों। आपने कुंडली को चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत रखा है बच्चों, ठीक है, क्या रखा है आपने, कुंडली, कुंडली चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत है, है ना बच्चों, कुंडली चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत है। तो क्या होगा, ज्यादा से ज्यादा बल रेखाएं इस कुंडली से होकर गुजरेंगी। लेकिन हमारे लिए क्या महत्वपूर्ण है, इसका जो नॉर्मल है, ये दिखाई दे रहा है बच्चों, इसका जो नॉर्मल है एन, उसी को क्या कहा बच्चों आपको ना, एरिया वेक्टर, ठीक है। कितना एंगल बना रहा है, दोनों समांतर हैं, ए और बी दोनों समांतर हैं, तो इस स्थिति में थीटा जीरो डिग्री हो गया बच्चों। अब यहां पर क्या है, नॉर्मल जो कुंडली पर खींचा गया लंब तो चुंबकीय क्षेत्र के समांतर है, लेकिन कुंडली का अक्ष जो है क्या है, चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत है बच्चों। यहां पर क्लियर हो जाना चाहिए, ये एक दूसरे के अपोजिट हैं। अगर नॉर्मल समांतर है तो कुंडली का अक्ष लंबवत है, यदि कुंडली का अक्ष समांतर हो जाएगा तो नॉर्मल लंबवत हो जाएगा, तो थीटा बराबर जीरो डिग्री।
और कॉस जीरो डिग्री का मान कितना होता है बच्चों, वन होता है। ठीक है, तो अब बताओ बच्चों फ्लक्स कितना हो जाएगा, फाई बराबर बी डॉट ई। ठीक है बच्चों, और ये हो जाएगा B A cos of theta, और ये हो जाएगा बी ए कॉस ऑफ कितना डिग्री, जीरो डिग्री, और that is B A. Maximum flux मिलेगा अगर जो है कुंडली चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत रखी गई है, अर्थात उसका जो नॉर्मल है वो चुंबकीय क्षेत्र के समांतर है, उस स्थिति में हमें मैक्सिमम क्या मिलेगा, फ्लक्स मिलेगा। बच्चों क्लियर हो रहे ना, थीटा किसके बीच का कोण है? थीटा कुंडली के अक्ष और चुंबकीय क्षेत्र के बीच का कोण नहीं है बच्चों, बल्कि किसके बीच का कोण है, कुंडली के तल पर जो लंब खींचा गया अर्थात जो एरिया वेक्टर है और चुंबकीय क्षेत्र के बीच का बना हुआ कोण है। ठीक है बच्चों, अब जो है बच्चों मैं आपको अगली कंडीशन की ओर लिए चलता हूं। बच्चों अब मैं आपको अगली कंडीशन की ओर लिए चलता हूं। तो हो क्या रहा है बच्चों, यहां पर जो है अलग-अलग कंडीशन होगी। दो कंडीशन मैंने आपको बता दिया। एक कंडीशन को हम इस प्रकार से ले लेते हैं, ठीक है। तीसरी कंडीशन को बच्चों, चूंकि बच्चों ये थ्री डायमेंशनल फिगर है तो मैंने टू डायमेंशन में आपको समझ, समझ, समझाने का प्रयास करना है। अभी तक क्या था बच्चों, मैं फिर इसको पलट दूं। अभी तक क्या था बच्चों, अभी तक क्या था, ये अक्ष के साथ ये अक्ष है, ये देखिए ये नॉर्मल है, और ये इस प्रकार से है कि ये नॉर्मल जो है क्या थीटा कोण बना रहा है बच्चों। ठीक है बच्चों, दूसरी कंडीशन क्या थी बच्चों, यहाँ पर जो है कुंडली का जो अक्ष है वो तो लंबवत था, लेकिन नॉर्मल कितना कोण बना रहा था बच्चों, यहाँ पे, यहाँ पर जो नॉर्मल है बच्चों अर्थात लंब है, वो चुंबकीय क्षेत्र के साथ थीटा कोण बना रहा था बच्चों। अब हम क्या करेंगे, इसको उलट देंगे बच्चों। अब उलट देंगे बच्चों इसमें। अब देखिए हम क्या करेंगे बच्चों इसमें, देखिए बच्चों हम जो हैं नॉर्मल को, ये तो आपका पृष्ठ हो गया, ठीक है बच्चों, ये पृष्ठ हो गया। अब इसका अक्ष मान लीजिए घूम जाता है, ठीक है बच्चों। देखो बच्चों ये तो इमेजिन किया है मैंने बच्चों, टू डायमेंशन में केवल इमेजिन ही कर रहा हूं बच्चों मैंने। अब ये कुंडली का अक्ष है, ठीक है, कुंडली घूम गई है, ये इसका तल है, ठीक है बच्चों, ध्यान देंगे बच्चों। और ये चुंबकीय क्षेत्र है, ये देखो बच्चों ये क्या है, चुंबकीय क्षेत्र है। ये देखो बच्चों चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बी। अब देखो यहां पर क्या हो रहा है बच्चों, यहां पर अब जो है जब हम कुंडली को घुमाएंगे तो कुंडली का अक्ष चुंबकीय क्षेत्र के समांतर हो गया। यहां पर क्या है बच्चों, कुंडली का अक्ष चुंबकीय क्षेत्र के समांतर है। ठीक है बच्चों, तो जब कुंडली का अक्ष चुंबकीय क्षेत्र के समांतर होगा तो कोई बल रेखा इससे नहीं गुजरेगी बच्चों। अब जब कुंडली का अक्ष समांतर हो गया तो नॉर्मल क्या हो गया बच्चों, ये देखो बच्चों, ये इसके पृष्ठ पर खींचा गया जो नॉर्मल है, लंब है, अर्थात एरिया वेक्टर है, ये परपेंडिकुलर हो गया। ये देखो अब थीटा कितना हो गया बच्चों, 90 डिग्री। बच्चों अक्ष थोड़ी नहीं लिया मैंने, मैंने क्या लिया, चुंबकीय क्षेत्र और इस लंब के बीच का कोण लिया बच्चों। अब फ्लक्स क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा बच्चों। फ्लक्स क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। कैसे हो जाएगा जीरो बच्चों, थोड़ा ध्यान देंगे बच्चों, आप ध्यान देंगे इसमें। फाई बराबर क्या है बच्चों, बी डॉट एट, फॉर्मूला तो यही है बच्चों। तो कितना हो जाएगा बच्चों ये, B A cos of theta. ठीक है बच्चों, अब थीटा कितना हो रहा है बच्चों, कुंडली का अक्ष तो समांतर हो गया और नॉर्मल क्या हो गया, इसमें 90 डिग्री का कोण, और कॉस 90 डिग्री फाइव बराबर कितना हो जाएगा, B A into cos of 90 degree, that is कितना हो जाएगा बच्चों, B A into cos 90 का मान जीरो, अब फ्लक्स जीरो हो गया। फ्लक्स क्या हो गया, जीरो। कब हो गया बच्चों फ्लक्स, जब कुंडली, ये देखो कुंडली का अक्ष चुंबकीय क्षेत्र के समांतर है तो फ्लक्स कितना हो गया, जीरो हो गया बच्चों। ठीक है, तो कुंडली घूम रही है, कुंडली क्या हो रही है बच्चों, घूम रही है। अब मैं इसको फिर घुमा देता हूं। ठीक है बच्चों, ये बच्चों मेरा काल्पनिक है, टू डायमेंशनल, और इसमें एरर भी हो सकता है, लेकिन समझाने के लिए बच्चों आपको इस ढंग से इसको लेना है। अब बच्चों जो है मैंने कुंडली फिर घुमा दी। पहले, पहले, पहली स्थिति क्या थी, पहले तो कोण बना रहा था। दूसरी स्थिति क्या थी, दूसरी स्थिति में ये देखो बच्चों, ये जो तल था, कुंडली का तल था, वो तो लंबवत था, लेकिन एरिया वेक्टर समांतर था। उस स्थिति में मैक्सिमम फ्लक्स आया। अब आपने क्या किया बच्चों, अब आपने दूस-, दूसरी कंडीशन, तीसरी कंडीशन में क्या कर दिया, कुंडली को घुमा दिया। अक्ष तो चुंबकीय क्षेत्र के समांतर हो गया, लेकिन जो नॉर्मल है, लंब है, उसके बीच 90 डिग्री का कोण बन गया। ये थीटा वही है, तो फ्लक्स कितना हो गया, जीरो हो गया। फिर आप इसको घुमाएंगे बच्चों, फिर आप इसको क्या करेंगे बच्चों, घुमाएंगे। तो घुमाने पर क्या हो जाएगा बच्चों, ये देखिए बच्चों, ये आपकी कुंडली, ये कुंडली हो गया, ठीक है, ये कुंडली का अक्ष हो गया, ये देखो इस प्रकार से ये कुंडली का अक्ष हो गया, और ये चुंबकीय फ्लक्स है, सॉरी ये चुंबकीय बल रेखाएं हैं। ये देखिए बच्चों, ये चुंबकीय बल रेखाएं हैं, ठीक है। अब क्या होगा, ये तो कुंडली तो क्या होगी बच्चों, कुंडली का जो तल है वो चुंबकीय क्षेत्र के क्या हो गया, यहां पर कुंडली का तल, मैं लिख दूं बच्चों, कुंडली का तल, कुंडली का तल चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत हो गया, लंबवत है, ठीक है, है ना बच्चों लंबवत। लेकिन जो है जो नॉर्मल है वो क्या करेगा, रोटेट कर देगा। ये देखो बच्चों, ये जो नॉर्मल है ये रोटेट करेगा, ये एरिया वेक्टर क्या करेगा, ये रोटेट कर देगा। अब जो है ये इसके साथ, इसके साथ जो है 180 डिग्री का एंगल बना देगा बच्चों, ठीक है। अब यहां पर थीटा कितना हो गया बच्चों, यहां पर थीटा कितना हो गया, थीटा बराबर 180 डिग्री, ठीक है। किसके बीच का एंगल, बी और ए के बीच का एरिया वेक्टर अर्थात नॉर्मल के बीच का कोण। अब नॉर्मल तो हो गया, अब इसमें भी फ्लक्स मिलेगा बच्चों, ठीक है। और कॉस 180 डिग्री बराबर कॉस 90 डिग्री प्लस 90 डिग्री, और कॉस 90 प्लस थीटा बराबर होता है माइनस साइन थीटा, ये देखो, और कितना हो जाए माइनस वन हो जाएगा। अब फ्लक्स कितना हो जाएगा, फ्लक्स बराबर फिर वही फॉर्मूला बी डॉट ए, तो बी डॉट ए का फॉर्मूला क्या हो गया बच्चों, B A cos of theta, तो कितना हो जाएगा B A into minus one. अब देखो बच्चों ये हो जाएगा माइनस बी ए, ठीक है। अब भी फ्लक्स मिलेगा, इधर कितना फ्लक्स मिलेगा, इधर फ्लक्स कितना मिलेगा प्लस बी ए, और इधर कितना फ्लक्स मिल, मिल जाएगा बच्चों माइनस बी ए, ठीक है बच्चों। अब हम क्या करेंगे इसी प्रकार से, अब बच्चों अब मैं अगली कंडीशन नहीं बताऊंगा बच्चों। अब क्या होगा, फिर एक बार कुंडली का तल लंबवत है और क्या है उसका नॉर्मल समांतर है, फिर जो है अल्टरनेट हो रहा है, कुंडली का तल समांतर हो रहा है तो नॉर्मल क्या हो रहा है लंबवत हो रहा है, और अब इस स्थिति में क्या है कुंडली फिर लंबवत हो रही है तो ये, ये, ये इस समांतर हो रहा है। अब फिर 270 डिग्री पर घुमाएंगे, ठीक है बच्चों। अगली कंडीशन, अब 270 डिग्री पर आप क्या कर देंगे, इसको घुमा देंगे बच्चों, ठीक है। अब कितने पर घुमाएंगे बच्चों, इसके बाद मैं अगली कंडीशन देखो बच्चों, कुंडली ये है, अब कितना घुमाना है बच्चों आपको 270, पूरा घुमाना आपने तो 360 डिग्री पुनः अपनी स्थिति में आ जाएगा बच्चों, ठीक है बच्चों। ये देखो ये कुंडली का तल हो गया, ठीक है, ये कुंडली का अब तल हो गया, ठीक है, इसमें क्या था, कुंडली का था, लंबवत था, ठीक है बच्चों। और ये चुंबकीय बल रेखाएं होगी, ये चुंबकीय क्षेत्र हो गया। ये देखिए ध्यान से देखिए बच्चों, ये चुंबकीय क्षेत्र हो गया, ये चुंबकीय क्षेत्र हो गया, ये कुंडली का अक्ष हो गया। क्या है इसमें, फिर क्या होगी, समांतर होगी, ठीक है। अब जो है नॉर्मल, यहां पे देखो बच्चों, यहां पर तो फ्लक्स मैक्सिमम मिल रहा था, अब नॉर्मल देखो बच्चों, इसके डायरेक्शन इस प्रकार से बदल जाएगी। ये देखो, ये, ये डायरेक्शन क्या हो जाएगी इसकी, बदल जाएगी, एरिया वेक्टर की डायरेक्शन बदल जाएगी। फिर कितना एंगल हो जाएगा बच्चों, थीटा कितना हो जाएगा, 90 डिग्री। और 90 डिग्री होने के बाद क्या हो जाएगा बच्चों, यहां पर जो है फिर फ्लक्स, फिर फ्लक्स कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा बच्चों। B A cos of 90 degree, cos 90 degree का मान क्या होता है, जीरो होता है, तो फ्लक्स कितना हो गया, जीरो। तो बच्चों अब आप क्या बोलेंगे बच्चों, अब आप क्या बोलेंगे इसमें बताओ। अब हमने क्या, जब कुंडली घूम रही है तो क्या हो रहा है, फ्लक्स में परिवर्तन हो रहा है। अब मैं बताऊंगा बच्चों फ्लक्स में परिवर्तन किस प्रकार से। हाँ बच्चों, अब जो है बच्चों मैंने ये फिगर बनाया है, यहाँ पर जो उसमें बनाया था वो फिगर यहाँ पर, ये काल्पनिक तौर पर बनाया मैंने। ये देखो बच्चों, पहली स्थिति में यहाँ पर थीटा जीरो डिग्री है, अर्थात ये जो कुंडली का जो अक्ष है ये तो लंबवत है, लेकिन जो इस पर खींचा गया लंब है वो चुंबकीय क्षेत्र के समांतर है, तो यहाँ पर क्या है, मैक्सिमम फ्लक्स है। लेकिन जब तक इसको घुमाएंगे नहीं तो फ्लक्स में परिवर्तन नहीं होगा बच्चों, या मैक्सिमम। अब जब हमने इसको, इसको तो थीटा से 90 डिग्री घुमा दिया, तो 90 डिग्री घुमाने के बाद जो है उलट हो गया। ये देखो, ये नॉर्मल तो जो है क्या हो गया, ये नॉर्मल तो क्या हो गया, अक्ष, ये अक्ष तो समांतर हो गया, और नॉर्मल क्या हो गया, चुंबकीय क्षेत्र के साथ 90 डिग्री पर हो गया। तो जब 90 डिग्री पर होगा तो यहाँ पर फ्लक्स क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। फिर जो है जब 90 डिग्री और घुमाएंगे आप तो बच्चों क्या होगा कि ये नॉर्मल तो जो उस पर पृष्ठ पर खींचा गया लंब है वो तो समांतर हो जाएगा, अक्ष फिर क्या हो जाएगा, लंबवत हो जाएगा, फिर यहाँ पर आपको फ्लक्स मिलेगा। फिर यहाँ पर क्या होगा बच्चों, ये देखिए बच्चों मैं आपको बता दूं, यहाँ पर क्या हो जाएगा कि अक्ष तो, अक्ष तो समांतर हो जाएगा, लेकिन इसका नॉर्मल लंबवत हो जाएगा। ये देखिए लंबवत हो जाएगा, फिर यहाँ पर जो है फ्लक्स मिला, यहाँ पर फ्लक्स जीरो हो गया, फिर अपनी कंडीशन में आ जाएगा बच्चों। तो क्या हो रहा है, अगर हम किसी कुंडली को घुमाएं, अगर हम किसी कुंडली को घुमाएं तो उसके फ्लक्स में क्या हो रहा है, परिवर्तन हो रहा है। देखो बच्चों यहां पर जब तक घुमाए नहीं है तो यहां पर तो फ्लक्स मैक्सिमम है, माना यहां पर फ्लक्स जो है 10 वेबर है, अब तुमने घुमाया यहां पर शून्य हो गया, तो 10 से शून्य होगा तो हुआ ना फ्लक्स में परिवर्तन। फिर शून्य से क्या हुआ, दूसरी दिशा में आ गया फ्लक्स, तो यहां पर भी फ्लक्स चेंज हुआ। फिर यहां पर दूसरी दिशा से क्या हो गया, ये देखो यहां भी क्या हो गया फ्लक्स में परिवर्तन, यहां अधिकतम से फिर क्या हो गया शून्य हो गया, अब फिर शून्य से क्या हो गया अधिकतम हो गया। तो फ्लक्स में क्या हो रहा बच्चों, परिवर्तन हो रहा है बच्चों। मैंने यहां पर दिखाया बच्चों जीरो डिग्री है तो फ्लक्स क्या है अधिकतम है। तो अधिकतम कितना आ जाएगा बच्चों, बी ए कॉस जीरो बराबर बी आ जाएगा। फिर दूसरी कंडीशन में फ्लक्स क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, क्योंकि जीरो थीटा 90 डिग्री, थीटा किसके बीच का कोण है बताइए बच्चों, थीटा जो है कुंडली के अक्ष और चुंबकीय क्षेत्र के बीच का नहीं, बल्कि कुंडली पर खींचा गया जो लंब और चुंबकीय क्षेत्र के बीच का कोण है। तो यहां पर फ्लक्स देखो पहले अधिकतम हुआ, फिर शून्य हो गया, फिर थीटा 180 हो गया, तो फिर जो है ये क्या हो गया, दूसरी दिशा में आ गया फ्लक्स, ठीक है, फिर अधिकतम हो गया। अब उसके बाद जो है 270 डिग्री पर फ्लक्स फिर जीरो हो गया और फिर क्या हो गया, अधिकतम हो गया। तो फ्लक्स में क्या हो रहा है, परिवर्तन हो रहा है बच्चों। अब इसमें होता क्या बच्चों, मैं थोड़ा सा आपको बता दूं, आप यहां पर ध्यान देंगे। अब हमारा डायनेमो का सिद्धांत क्या है बच्चों, डायनेमो तो मैं आपको बताऊंगा नहीं क्योंकि डायनेमो आपके सिलेबस में नहीं, लेकिन थोड़ा सा बता दूं डायनेमो में क्या होता है बच्चों। जब AC current को आप जनरेट करते हैं बच्चों, तो हम क्या करते हैं, एक जो है शक्तिशाली चुंबक लेते हैं, एन और एस लिया है ना बच्चों हमने। अब यहां पर एक आर्मेचर कुंडली लेते हैं, ये देखिए बच्चों। अब हमने फ्लक्स में क्या करना है, परिवर्तन करना है। तो फ्लक्स में परिवर्तन करने के लिए हमको इस कुंडली को घुमाना पड़ेगा। घुमाया था बच्चों हमने, ठीक है बच्चों, हमने कुंडली को जब घुमाया था तो फ्लक्स क्या हुआ था, अधिकतम हुआ था, फिर शून्य हुआ था, पहले शून्य मान लो, शून्य से अधिकतम हो गया, फिर शून्य हो गया, फिर अधिकतम हो गया दूसरी समय, फिर शून्य हो गया। तो इस कुंडली को हमको घुमाना है, ये अपने अक्ष पर घूमेगी। अब इसको घुमाने के लिए हम क्या करते हैं बच्चों, डैम बनाते हैं, ठीक है, और उससे जो है पानी को रोकते हैं और पानी को इसमें फेंकते हैं। पानी क्या करेगा बच्चों, उसकी जो यांत्रिक ऊर्जा है, ये यांत्रिक ऊर्जा कार्य करेगी और जो यांत्रिक ऊर्जा है वो विद्युत ऊर्जा में बदलेगी बच्चों, और उसी विद्युत ऊर्जा को आप कहते हैं प्रत्यावर्ती धारा, ठीक है बच्चों। जब चुंबकीय, अब फैराडे का नियम लगेगा बच्चों, जब जो है क्या होता है, कुंडली के बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है तो उसमें एक प्रेरित विद्युत भाग बल उत्पन्न हो जाता है और उसके कारण जो है परिपथ में प्रेरित धारा उत्पन्न हो जाती है। लेकिन इस धारा की दिशा, इस धारा बोलो या प्रेरित विद्युत भाग बोलो, इसकी परिमाण व दिशा समय के अनुसार आवर्त रूप में बदलती है बच्चों। अब मैं आपको यहां पर लिए चलता हूं, प्रत्यावर्ती धारा का कॉन्सेप्ट यही है बच्चों। अब देखो बच्चों होगा क्या, ये प्रेरित विद्युत भाग बल मैंने यहां पर बना रखा है। अब मैं ये, ये जो है वक्र बना रहा हूं, इधर को टाइम मैंने बना रखा है। अब एंगल के रूप में, अब एंगल कैसे, कैसे लिया बच्चों, यहां देखो बच्चों, क्योंकि कोणीय वेग, कोणीय वेग बराबर होता है कोण बटे समय, ठीक है। तो कोण कितना हो जाएगा, ओमेगा टी, ठीक है। जो एंगल होगा वो उसके कोणीय वेग और समय के गुणनफल के बराबर हो जाएगा। अब मैंने यहां पर क्या करा बच्चों, देखो ये प्लस, ये, ये प्लस है, ये माइनस है, ये देखो ये ये प्लस ले लिया, माइनस ले लिया, इधर कुछ टाइम ले लिया मैंने। अब प्रेरित विद्युत वाहक बल इस प्रकार से इसका ग्राफ बनेगा बच्चों। यहाँ पर थीटा जीरो डिग्री है तो यहाँ पर प्रेरित विद्युत वाहक बल कितना है, ई बराबर जीरो, तो प्रेरित धारा भी कितनी होगी बच्चों, जीरो होगी, ठीक है। अब जो है जब थीटा 90 डिग्री होगा, ठीक है, थीटा 90 डिग्री होगा तो यहाँ पर ई जो है क्या हो जाएगा, अधिकतम हो जाएगा। ई क्या हो जाएगा, अधिकतम हो जाएगा। जब ई अधिकतम होगा तो आई भी क्या होगा, अधिकतम हो जाएगा। फिर अधिकतम के बाद क्या हो जाएगा बच्चों, शून्य हो जाएगा। प्रेरित विद्युत वाहक बल जो है शून्य हो, आधा चक्कर मार दिया इसने, यहाँ पर शून्य हो जाएगा। और फिर शून्य के बाद जो है क्या होगा, प्रेरित विद्युत वाहक बल की डायरेक्शन बदल जाएगी, तो धारा की भी डायरेक्शन क्या हो जाएगी, यहाँ पर बदल जाएगी। और फिर जो है ये क्या कर देगा, एक पूरा चक्कर यहाँ पर ये मार लेगा, तीन सौ, तीन सौ साठ डिग्री घूम जाएगा। तो फ्लक्स में परिवर्तन के कारण क्या होगा, इसमें एक प्रेरित विद्युत वाहक बल होगा, उससे प्रेरित धारा उत्पन्न होगी बच्चों। तो बच्चों यहाँ पर जो है ये आवर्त, इसमें जो है परिमाण मान भी बदला, शून्य से अधिकतम, अधिकतम से शून्य, शून्य से जो है फिर अधिकतम, फिर शून्य हो रहा है, तो परिमाण तो बदल ही रहा है। उसके बाद जो है इसकी डायरेक्शन भी बदल रही है। और आवर्त रूप में, आवर्त रूप में इसका मतलब है कि ये आवर्त गति कर रहा है, एक चक्कर ये मार दिया, फिर दूसरा चक्कर, इस प्रकार से जो है ये बहुत सारे चक्कर मारेगा। तो बच्चों इसके बाद जो है जो प्रत्यावर्ती धारा का जो है तीसरा पार्ट शुरू होगा बच्चों, तो उसमें हम आपको बताएंगे कि प्रत्यावर्ती धारा की फ्रीक्वेंसी क्या है, उसका जो टाइम, टाइम पीरियड क्या है। बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों।